Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो bpsc TRE 2 से रिलेटेड बात करनी है। जैसा कि आपको पता है कि जब से bpsc TRE 3 की घोषणा हुई है, जब से कैलेंडर में जारी हुआ है कि bpsc TRE 3 आपका होने वाला है अगस्त में, वो तो एकदम कंफर्म है, कोई डाउट नहीं है। तो जितने लोग भी तैयारी करना चाहते हैं, आप बीएड हो, डीएलएड हो, आपका ctet पास हो चुका है, आप लोग प्रिपरेशन करो। और मेरे चैनल पे bpsc TRE की सारी क्लासेस फिर से स्टार्ट होने वाली हैं। आज ctet का एग्जाम है, ctet का एग्जाम हो जाएगा उसके बाद। बट ये वीडियो मैं क्यों बना रही हूँ, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग जो हैं, जिनका नंबर अच्छा खासा है, एक एक नंबर कम है, किसी के दो दो नंबर कम है, वो वेट कर रहे हैं कि कब आखिर में bpsc ने, I think 4 दिसंबर को ही bpsc के चेयरमैन सर ने, अभी भी उनका ट्वीट है ट्विटर पे, उन्होंने ट्वीट किया है bpsc TRE 2 का सप्लीमेंट्री रिजल्ट से रिलेटेड। बट आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, और ये इन्फॉर्मेशन अभी पता चली है, कल तक तो लग रहा था कि आएगा, बट जो छात्र नेता हैं दिलीप कुमार और भी बहुत सारे हैं वहाँ बिहार में जो कि शिक्षा विभाग से जुड़े हुए हैं, उनके द्वारा ये कहना है कि bpsc जो है अब TRE 2 का सप्लीमेंट्री रिजल्ट देने में, देने का उनका कोई मूड नहीं है, क्योंकि शिक्षा विभाग के द्वारा मना कर दिया गया है अभी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने से रिलेटेड। तो ये एक इन्फॉर्मेशन आई है। मतलब कहाँ चौदह हज़ार सत्रह हज़ार सीट खाली थी और अब नहीं तो इतना डिले करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है ना। आप खुद सोचो, एग्ज़ाम कब का हुआ है, रिजल्ट आ गया, काउंसलिंग हो गई, नियुक्ति पत्र मिल गया, योगदान हो गया, इंडक्शन ट्रेनिंग, सब कुछ आ चुका है। तो आखिर में ये सप्लीमेंट्री रिजल्ट से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं दे रहे हैं? तो मैं तो ये बोलना चाहूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट कीजिए, मेल कीजिए, क्योंकि पिछली बार तो हुआ था ना जारी, इस बार क्यों नहीं। और सबसे आ, सोचने वाली बात ये है कि इस पे bpsc चेयरमैन सर ने खुद ट्वीट किया था कि मल्टीपल रिजल्ट्स पे हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट देंगे। बट ये कल की इन्फॉर्मेशन है, मैंने आपको बोला था कि इनकी मीटिंग होने वाली है, के के पाठक सर छुट्टी से वापस आ चुके हैं और ये जब मीटिंग हुई है उसके बाद से ये बातें निकल कर आ रही हैं कि bpsc अब सप्लीमेंट्री रिजल्ट, bpsc का सप्लीमेंट्री रिजल्ट देने का कोई मूड नहीं है और शिक्षा विभाग ने मना कर दिया है bpsc को सप्लीमेंट्री रिजल्ट देने से। अभी तक का ये मैं आपको बता रही हूँ, आगे क्या हो वो किसी को नहीं पता है। तो कहीं ना कहीं लोग बहुत परेशान हैं, स्टूडेंट बहुत परेशान हैं, वेट कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी सप्लीमेंट्री रिजल्ट आए। तो वहाँ पर एक ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है कि अभी मना कर दिया है। आपको क्या लगता है सप्लीमेंट्री रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा, और क्या शिक्षा विभाग जो है रिक्तियाँ भेजेगा या, भेजेगा या नहीं? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर शिक्षा विभाग जितना जल्द जो है रिक्तियाँ भेजेगा उतना ही जल्द जो है bpsc जो है रिजल्ट जारी करेगा। क्योंकि आपको पता है कि bpsc के हाथ में ये नहीं है कि वो अपने मन से निकाल देंगे, अपने मन से नहीं। जब तक शिक्षा विभाग उनको कोई निर्देश नहीं देगा तब तक bpsc जो है आप सभी का सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी नहीं कर सकता है। और फिलहाल के लिए शिक्षा विभाग ने मना कर दिया है और अभी सप्लीमेंट्री रिजल्ट आने के कोई भी चांसेस नहीं दिख रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा ये एक तरीके से सैड न्यूज़ है क्योंकि एक बार आप देते हो, दूसरी बार में आप इतना डिले करते हो, ऊपर से अभी सुनने में आ रहा है कि देंगे भी नहीं। शायद ये टी आर ई थ्री में सारी सीटों को जोड़ना चाहते हैं और अगर देना भी है तो इतना लेट जब तब तब तक तो स्टूडेंट ही फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे कि पता नहीं कब आएगा भी कि नहीं आएगा। तो देना है तो जल्द दीजिए ना, एटलीस्ट चलो आप सत्रह हज़ार पे नहीं, कम से कम दस हज़ार पे दे दो, कुछ लोगों का तो हो जाए। तो ये एक ऐसी अपडेट आई है, मैंने सोचा कि बता दूँ और इसीलिए डिले हो रहा है, ठीक है, नहीं तो बीस जनवरी तक आ जाता। और आपको पता है अब इनका इंडक्शन जो है ट्रेनिंग स्टार्ट, देन पूरा जनवरी ख़त्म, फिर वही इंतज़ार में कब तक कोई रहेगा। तो क्लियर कट बता दो कि देना है कि नहीं देना है। बाकी जो भी चीज़ें आएंगी मैं आपको अपने चैनल से बताती रहूँगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.